देखिए मोहब्बत की स्थितियां बदल गई हैं। बहुत बड़े रचनाकार हैं डॉक्टर उदय प्रताप सिंह जी। उदय प्रताप सिंह जी कहते थे कभी, उदय प्रताप सिंह जी की कितनी अच्छी पंक्तियां थी, हर फैसला होता नहीं सिक्का उछाल कर, ये दिल का मामला है जरा देखभाल कर, मोबाइलों के दौर के आशिक को क्या पता, रखते थे कैसे खत में कलेजा निकाल कर। लेकिन वो दौर बदल चुका है। आजकल की स्थिति, अब इ- ये जमाना हम लोग का है, प्यार मोहब्बत हम लोगों के समय में किस तरह से पलटी खा गई है। मैं लिखता हूं, कभी बॉलिंग कभी कैचिंग का मजा लेते हैं, कभी बॉलिंग कभी कैचिंग का मजा लेते हैं, हम तो क्रिकेट में बैटिंग का मजा लेते हैं। वो अब तो हालात, अब तो बदले हुए हालात हैं मोहब्बत के, रात भर जाग के चैटिंग का मजा लेते हैं। ये हालात बदल गए हैं दोस्तों। और देखिए ये ये जितने बुजुर्ग हैं ना, बुजुर्ग मतलब देख, बुजुर्ग माने बूढ़ा बिल्कुल नहीं, ये उर्दू के अल्फाज हैं, उर्दू के शब्द हैं, कम लोग समझ पाते हैं। ज़ईफ का मतलब बूढ़ा होता है, उर्दू डिक्शनरी में ज़ईफ का मतलब बूढ़ा होता है, बुजुर्ग का मतलब होता है अनुभवी। तो ये जितने बुजुर्ग लोग हैं, अनुभवी लोग हैं, वो जब व्हाट्सएप चलाते हैं तो परिस्थितियां इंस्पेक्टर साहब क्या हो जाती है, सुनिएगा कि वो डीपी व्हाट्सएप से हो नदारद या बिजी लाइन, सितम वो कौन सा है जो वो हरजाई नहीं करती। वो डीपी व्हाट्सएप से हो नदारद या बिजी लाइन, सितम वो कौन सा है जो वो हरजाई नहीं करती। मैं उसका चेक तो स्टेटस किया करता हूं सारी रात, मगर वो ऑनलाइन होकर रिप्लाई नहीं करती। स्थिति खराब है। कितने लोग होंगे जो इंस्टाग्राम चलाते होंगे या सोशल मीडिया के कीड़ा होंगे, अब उनके लिए मेरी रचनाएं हैं। मैंने कहा कि अ, इश्क मॉडर्न मेरा काश ये भी हाल हो जाता। अब ये जितने लोग खड़े हैं ये हाथ बांध के रहेंगे, कसम खा के बैठे हैं, हाथ नहीं खोलेंगे। हाँ नहीं, ऐसे एक कभी सम्मेलन हो रहा था, एक आदमी नौजवान था, आगे बैठा था एकदम अकड़ के और हाथ बांध के। कहा गया का भैया कविता नहीं पसंद आवत हो? तो कहले नहीं कविता बहुत अच्छी है। कहे ताली काहे नहीं बजा रहे हो? कहा रईस आदमी है, ताली क्यों बजाए, ताली बजाने के लिए आदमी रखे हैं। अब देखिए यही मस्ती है आपकी। अब पूछा गया चलो भैया ताली नहीं बजा रहे हो, रईस आदमी हो, ठीक है, इतनी भी क्या रईसी कि मुस्कुरा भी नहीं रहे हो यार, कम से कम हंसी मजाक वाली बात आए वहां दांत दिखाओ, बत्तीसी खोलो, मुस्कुराओ। कहा क्यों मुस्कुराऊं, रईस आदमी हूं, मुस्कुराने के लिए दूसरा आदमी रखा है। अच्छा तब तक धीरे से पीछे से कौनो मिला, कहा कि भैया की परसों शादी हुई थी।
अभी अब बलिया में पूरा बात खोल के बताने की जरूरत क्या है? क्या उनके पास तीसरा आदमी नहीं होगा? रईस है तो। हाँ, तो आपकी मस्ती बनी रहनी चाहिए। अब इधर इस मोहल्ले में कोई रईस दिखना नहीं चाहिए मुझको। देखिए मैं बता, ये डॉक्टर साहब बैठे हुए हैं। अच्छा डॉक्टर, आप जानते हैं ना कोरोना के समय में जब दूसरी लहर आई थी, जब दूसरी लहर आई थी तो वैक्सीनेशन का दौर चल रहा था। अब वैक्सीनेशन में डॉक्टर साहब ने कहा मत पूछो दमदार भाई, ऐसे ऐसे चेहरे दिखाई दे रहे हैं जिनको कभी कॉलेज के टाइम में देखा करते थे। उन्होंने अपना अनुभव बताया तो मैंने उस पर चार लाइन लिख दी, उनको सुनाए, एकदम उछल पड़े। वो आपको सुना रहा हूं। मैंने लिख दिया कि एक पैरासीटामोल डिस्प्रिन के लिए, यही दवाएं काम करती थी, बाकी कुछ नहीं। एक पैरासीटामोल डिस्प्रिन के लिए, कोविड में पल्स भाप की मशीन के लिए, एक पैरासीटामोल डिस्प्रिन के लिए, कोविड में पल्स भाप की मशीन के लिए, जिस डॉक्टर का प्यार वो ठुकराई थी कभी, उसके ही पास आई थी वैक्सीन के लिए। जिस डॉक्टर का प्यार, स्थिति ही खराब। प्यार में गड़बड़ियां होती ही हैं, ये मान के चलिए। आप जवानी के दिन याद कीजिए, कितने लोग शादीशुदा हैं इसमें से, सारे लोग एकदम अनुभवी बैठे हैं, बुजुर्ग बैठे हैं। शादी के बाद, शादी के बाद आदरणीय सुनिएगा, शादी के बाद पत्नी भले ही स्वर्ग की अप्सरा मिल जाए, जन्नत की हूर मिल जाए, लेकिन मन में जो कसक रहती है कभी नहीं जाती, कसक कभी नहीं जाती। मैं बताता हूं, और लगे कि सही बात हो गई है तब समर्थन चाहिए। ये बलिया की धरती है, सुनिएगा, dadri mela ऐसे मजाक में नहीं कोई को बुला लिया जाता है, वो अनुभव लेके मैं आया हूं, इसलिए मैं आपको बता रहा हूं। मैंने कहा कि ढले जब शाम तो बादे सबा की याद आती। यो साहब, ढले जब शाम तो बादे सबा की याद आती है, तड़पता है ये दिल जाने वफा की याद आती है।
आहा।
और मेरे खातिर भले ही हूरे जन्नत है मेरी बीवी, मगर तन्हाइयों में दिल रुबा की याद आती है।
वाह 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 वाह, क्या बात है।
मेरे खातिर भले ही हूरे जन्नत है मेरी बीवी, मगर तन्हाइयों में दिल रुबा की याद आती है।
आहा, वाह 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 वाह।
दोस्तों, ये उम्र है मोहब्बत की, हम दिलरुबा से दिल लगाते हैं, लेकिन यही उम्र है कि दिलरुबा से छोड़ करके कुछ लोग भारत माता से दिल लगा बैठते हैं, कुछ लोग अपनी धरती से दिल लगा बैठते हैं, और ये दिल लगी सबसे महत्वपूर्ण है, इंपॉर्टेंट है। मैं समझता हूं जननी जन्मभूमिश्च, आप सूक्ति भी पढ़े हैं, अगर प्यार का पहला हक किसी को है तो वो हमारी मातृभूमि को है। तब मैं कहना चाहता हूं और बलिया की तालियां देखना चाहता हूं कि जब भी हो नामो निशां खाके चमन के वास्ते, हाथ खोल करके बैठिए, किसी को हाथ बांधने की अनुमति नहीं दूंगा मैं। मैं जब मंच पे खड़ा रहूं, माइक पर खड़ा रहूं, तो आप पैकेट में भी हाथ नहीं डाल सकते, आप हाथ निकालिए। जब देश की बात हो तो एक एक शख्स को तालियां बजानी चाहिए। अगर आप देश की किसी और व्यवस्था में योगदान नहीं दे सकते हैं तो कम से कम किसी अच्छी बात का समर्थन करिए और उस बात के समर्थन में ताली बजाइए। मैं आप सबको प्रणाम करता हूं कि जब भी हो नामो निशां खाके चमन के वास्ते हैं। जब भी हो, चार पंक्तियां देता हूं, चौथी पंक्ति पे आपकी घनघोर तालियां। जब भी हो नामो निशां खाके चमन के वास्ते, हर कदम अपना बढ़े प्यारे वतन के वास्ते, तालियां संभालिए। जब भी हो नामो निशां खाके चमन के वास्ते, हर कदम अपना बढ़े प्यारे वतन के वास्ते, और सरफरोशी हो मेरी हिंदोस्तां की शान में, एक तिरंगा मिल सके मुझको कफन के वास्ते। जोरदार तालियां। जिसकी जो फितरत, जैसे इनकी फितरत है हाथ बांध के बार बार खड़े हो जा रहे हैं, मतलब हम बार बार हाथ खुलवा रहे हैं, लेकिन ये रईसी से बाज नहीं आ रहे हैं। इधर आइए, थोड़ा सा माहौल बदलिए। जिसकी जो फितरत है वो अपनी फितरत से बाज नहीं आता है। अब पाकिस्तान के लिए उसके नेचर पर, उसकी प्रवृत्ति पर क्या कहा जाए, उसकी प्रवृत्ति ही ऐसी है, बार बार सीज फायर का फायर का उल्लंघन, बार बार धमकी देना, बार बार अंड बंड लिखना, मतलब हद है भाई। आप देख रहे थे जब आ, हमारे देश की तरफ से उरी कांड हुआ, उसके बाद से सर्जिकल स्ट्राइक की गई, तो वहां पर वो का नाम रहल हो, प्रधानमंत्री लड़कियां रहल ओकर, मुफ्ती कहा महबूबा हुआ, अरे पाकिस्तान की बात कर रहा हूं, मरियम नवाज थी भाई। आप लोग नाम भी भूल जाते हैं क्या? कोई खूबसूरत खूबसूरती का नाम तो याद रखिए कम से कम, हद है।
मरियम मरियम।
थोड़ा सा उ, उसको दो मिनट डाउन करिए, हम बहुत इंपॉर्टेंट बात कहने जा रहे हैं।
ठीक ठीक।
हाँ, ऐसा है कि अब जब सर्जिकल स्ट्राइक हुआ तो मरियम नवाज का स्टेटमेंट था कि भारत की तरफ से जो विमान आया था, जो आ, फाइटर प्लेन आया था, कौन सा फाइटर प्लेन वहां रहल भैया है? हाँ मिराज, या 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 क्या बात है, आपको याद है। तो वो मिराज आया था। अब देखिए मरियम नवाज का स्टेटमेंट है कि सर्जिकल स्ट्राइक, क्या सर्जिकल स्ट्राइक? भारत की तरफ से जो वो वो मिराज आया था वो ज्यादा अंदर तक नहीं घुसा था। आप बताइए, लेकिन लेकिन हमारे देश के जवान वहां तक गए थे जहां तक पाकिस्तान में ने कब्जा करके रखा है कश्मीर को। सोचिए, ये अलग बात है। मैं पाकिस्तान के नेचर पे क्या कहूं, मैं तो कहता हूं कि है दौलतमंद जो दुनिया में अपना धन दिखाएगा, है दौलतमंद, अजय जी, है दौलतमंद जो दुनिया में, हम बार बार आपका नाम ले रहे हैं, सत्यप्रकाश जी का नाम ले रहे हैं, इसलिए भी ले रहे हैं कि हमसे कहा गया है। नहीं नहीं, इसलिए नहीं ले रहे हैं कि कहा गया है, गलत समझ रहे हैं, इसलिए ले रहे हैं कि आज के दूल्हे यही दोनों लोग हैं, आज की महफिल सजाने में इन्हीं दोनों लोगों का योगदान है। और बल्कि हर बार, अब देखिए अपने कार्यकाल में पांचों साल शानदार कवि सम्मेलन और मुशायरा कराना ये मजाक की बात नहीं है। ये दोबारा जब जीत के आएंगे तो फिर से कवि सम्मेलन कराएंगे, तो Damdar Banarasi को याद रखे, इसलिए बार बार मैं ले रहा हूं। आप हमारा भी मकसद समझते रहिए बीच बीच में। तो मैंने पाकिस्तान के नेचर पे बात कही, मैंने कहा है दौलतमंद जो दुनिया में अपना धन दिखाएगा, अब आप समझिएगा तो ताली बजेगी। है दौलतमंद जो दुनिया में अपना धन दिखाएगा, जो अपने फन में माहिर है वो अपना फन दिखाएगा। तुम पाकिस्तान की हरकत पे हैरानी नहीं करना, जन्म से जो कमीना है कमीनापन दिखाएगा। भाई उसका, उसकी प्रवृत्ति ही ऐसी है, अब क्या करेंगे। समस्या ये है कि अब ये दो, ये, ये, ये चीन, अब चीन तो जानता नहीं लोग, लोग चीन के का स्थिति बा बरा बताई हैं? आ ओजा कहे लो कि ई, ई, ई गुरेरता, ई आंख देखावता, आ हिती हिती आंख हैं? आ ई चार फुट तीन फुट के ओजा आदमीये होला। आ मान ली कबो गलती से रउरा लोग इनके छः सात फीट के आदमी लौक गल, गलती से पांचों फीट के लौक जाए तो बूझ लेब लोग इनकी श्यामल उपाध्याय जी कबो गई लोग हैं। अब देखिए, अब आप बलिया के लोग हैं, आपको भी देर से समझ में आएगी, तो बात है अलग है। तो देखिए, अब बीच बीच में अपनी बोली अगर आए तो उसका गर्व करना चाहिए, क्योंकि अच्छा मैं, मुझे अक्सर अवसर मिलता है कि मैं टीवी चैनलों पे जाता रहता हूँ। यहाँ सुदीप भैया बैठे हैं, सुदीप भोला जी हर हफ्ते हर दिन किसी न किसी चैनल पे बुक रहते हैं, और मोटा मोटा लिफाफा दे के चैनल वाले बुलाते हैं। आज किसी तरह जाल में फंस कर बलिया चले आए हैं। तो आ, मुझे भी एक बहुत बड़े चैनल ने बुलाया और चैनल ने कहा कि देखो भाई, रुपया गिर रहा है, इस पर कविता करनी है। तो हम कहें कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं। नहीं, अभी अभी हंसने वाला समय अब आ रहा है। तो मैंने कहा रुपया गिर रहा है, इसमें क्या बड़ी बात है, बिल्कुल कविता कर दूंगा। कहा अच्छा दमदार भाई, आप बनारस से आते हैं, रुपया गिर रहा है इस पर तो कहिएगा, थोड़ा ख्याल रखिएगा कि बात मोदी जी के खिलाफ में नहीं जानी चाहिए। अब बताइए, मैंने कहा कि रुपया गिर रहा है, इसमें मोदी जी की क्या गलती है? रुपये की गलती है, वो गिरा क्यों? मैंने जवाब दिया, मैंने कहा छप्पन की उम्र में रहीम राम गिर पड़े, हनीप्रीत जानती है इश्क का फितूर है।
आप उ बजावे से थोड़ी काम चलिए। आप मैं नहीं, आप, आप हंसिए भी, लेकिन साथ साथ मैं आपकी कसम खा के बता रहा हूं, इस छंद पर बजाई गई आपकी एक एक ताली मेरे लिए ठीक वैसा ही काम करेगी जैसा बबुआ के लिए हनीप्रीत किया करती थी। हाँ, तो बजाएंगे तो हमको थोड़ा सा अच्छा लगेगा, बस थोड़ा सा बजाते रहिए। मैंने कहा छप्पन की उम्र में रही, भैया आप रईस मत बनिए, ये हाथ खोलिए गुरु। हाँ, छप्पन की उम्र में रहीम राम गिर पड़े, हनीप्रीत जानती है इश्क का फितूर है। एनडी तिवारी का तो डीएनए टेस्ट याद होगा, गिरे थे छियासी में, ये किस्सा मशहूर है। साठ रामपाल और बहत्तर में आसाराम, गिरने की सूची हमें ज्ञात तो जरूर है। और बड़े बड़ों गलत जगह बजा दिए आप, बजाने की जगह अब आ रही थी। मैंने कहा छप्पन की उम्र में रहीम राम गिर पड़े, हनीप्रीत जानती है इश्क का फितूर है। एनडी तिवारी का तो डीएनए टेस्ट याद होगा, गिरे थे छियासी में, ये किस्सा मशहूर है। साठ रामपाल और बहत्तर में आसाराम, गिरने की सूची हमें ज्ञात तो जरूर है। और बड़े बड़ों को भी हम पाते हैं गिरा हुआ है, रुपया गिरा तो मोदी जी का क्या कसूर है। मोदी जी क्या कर सकते, मोदी जी की कोई गलती नहीं। अब, अब आइए, तब से आप बैठ के तिले देख रहे हैं। कल्याण ऐसा गीत पढ़ के गया है कि अब बात समझ में नहीं आ रही है कि मैं किसको बुलाऊं, तो मेरी निगाहें पल्लवी त्रिपाठी जी की तरफ जाती हैं। अच्छा पल्लवी जी, आपको बता दूं, देखिए महिला शक्ति का प्रतिनिधित्व कर रही है पल भाई बताइए सर, हमारी कोई गलती नहीं, हमको संयोजक बुलाए हैं। <laughs> कोई दिक्कत? हाँ भैया, हम, हम डर ही रहे थे। हम, हम पढ़े सर, पढ़े प-, अच्छा thank you. हम देखिए ये सब कविताएं डर डर के पढ़नी पड़ती, इसीलिए हम, हम कहे कि मोदी जी की कोई गलती ही नहीं है, इनमें कोई गलती नहीं है भाई, कसम खा रहे हैं। तो पल्लवी त्रिपाठी जी बैठी हुई हैं। मैं, मैं चाहता हूं कि माहौल थोड़ा बन गया है, आप अब सुनना चाहते हैं। अच्छा देखिए, अ, हमेशा महिलाएं जुल्म का ही शिकार नहीं होती हैं, आप मानते हैं ना? हमेशा महिलाएं जुल्म का ही शिकार नहीं होती हैं, पुरुष इतने निष्ठुर कभी हो ही नहीं सकते हैं, नहीं हो सकते हैं। हम इ-, इन, ये, ये जो बड़े लोग हैं ना, इन्हीं लोगों से सुने हैं।
<laughs>
अब, अब ना आइएगा। देखिए, ये कवि सम्मेलन के मंचों की परंपरा नहीं है। मैं निवेदन करता हूं कि आप, आप आशीर्वाद ताली बजाकर दें, पैसा न दें। इनके जिद करने की वजह से मैंने इनका सम्मान रखा। और ये यकीन रखिए, ये सिर्फ दस रुपए का नोट नहीं है, इसमें आपकी भावनाएं हैं, इसमें आपका प्यार है, आपका आशीर्वाद है, इसलिए मैं ले रहा हूं, मैं प्रणाम करता हूं, इसको माथे लगाता हूं। दोस्तों, हमेशा एक आरोप लगता है कि नारियों को कदमों की धूल समझी जा, सम, समझा जाता रहा है, नारियों को सजावट की वस्तु समझी जाती रही है। नारियां हमेशा से दबाव में रही हैं, पैदा होती हैं पिता की सत्ता में रहती हैं, बड़ी होती हैं तब तक, शादी होती है उसके बाद पति की सत्ता में चली जाती हैं, बूढ़ी होती हैं तो बच्चों की सत्ता में चली जाती हैं, उनका कोई अलग अस्तित्व नहीं दिखाई देता है। लेकिन दोस्तों, ये मिथ्या है, ये भ्रम है, बल्कि हकीकत कुछ और है, इससे अलग है। फेमिनिस्टों ने भी माना है। आज ऑटो से लेके रॉकेट तक महिलाएं उड़ा रही हैं। अगर महिलाएं यहां बैठी हैं, वहां बैठी है तो वहां भी बैठी है। ये हमारा सौभाग्य है। आज मैं एक छंद पढ़ता हूं और ये जितनी बहनें बैठी हैं ना वर्दी पहनकर, इनके चरणों में डालता हूं। कैसे कह रहे हो नारियों को अबला का रूप, शक्ति की स्वरूपा है जवानी बनी नारियां। कैसे कह रहे हो नारियों को अबला का रूप, शक्ति का स्वरूपा है जवानी बनी नारियां। ममता मई है प्रेमा श्रद्धा भक्ति दयावती, त्याग बलिदान की कहानी बनी नारियां। व्यथा है नगर बधुओं के रूप में भी रही, शर्म हया आंखों वाला पानी बनी नारियां। और वक्त आ गया तो तलवार खींच खड़ी हुई, वीरांगना झांसी वाली रानी बनी नारियां। वक्त आ गया तो तलवार खींच खड़ी हुई। नारियां आज हर कदम कदम से कदम मिलाकर के पुरुषों के साथ चल रही हैं, बल्कि दस कदम आगे हैं। और एक और बात है, पूरी सृष्टि में ये प्रकृति है कि नारियों के पास ऐसी ताकत है जो पुरुषों को जन्म देती है। पुरुष किसी नारी को जन्म देता हुआ कभी दिखाई नहीं दिया है इतिहास में। तो जो जननी है, हम उससे तुलना अपनी नहीं कर सकते हैं, दूर से प्रणाम करते हैं, क्योंकि आप समझिए, वो जननी जब जगत जननी बनती है, अरे बहुत सारे उदाहरण है भाई साहब। वैसे तो हर पुरुष शेर समझता ही है खुद को, लेकिन घर जाता है तो उस पर महिषासुर मर्दनी भी सवार हो जाते है ना। बात है कि नहीं? इसमें कोई बात है कि नहीं? ये हकीकत है। अरे आपके बगले में इलाहाबाद में वो राधे श्याम भारती जी रहते हैं, वो प्रवृत्ति बताते हैं नारियों की कि रोज नया एक जख्म, जख्म भरने भी नहीं देती, कान पकड़ती मन का कुछ करने भी नहीं देती, और फरमाइश पे फरमाइश जीने नहीं देती है, वो करवा चौथ का व्रत रखकर मरने भी नहीं देती। अच्छा, पुरुष बेचारा कहाँ जाए, आप बताइए कहाँ जाए? अब किसी ने कहा कि ये तेरे माथे का आंचल तो बहुत खूब है, लेकिन तो इस आंचल से एक परचम बना लेती तो अच्छा था। क्या बढ़िया बात कह दी है। मैं चाहता हूं इस चमकते झील में हंसता कमल भी चाहिए, है गला अच्छा तो फिर अच्छी गजल भी चाहिए। Dadari Mela का कवि, कवि सम्मेलन है ये दोस्तों, कि तेरी मौजूदगी में तेरी दुनिया कौन देखेगा। खाली तिले नहीं देखना है गुरु, दिल भी देखना है। सुनिएगा एक शेर नजीर बनारसी साहब का और पल्लवी त्रिपाठी जी खरामा खरामा माइक तक बढ़ते हुए आ जाए तो मजा आ जाए कि तेरी, तेरी मौजूदगी में तेरी दुनिया कौन देखेगा, तेरी मौजूदगी में तेरी दुनिया कौन देखेगा, तुझे मेले में सब देखेंगे, मेला कौन देखेगा। जोरदार ताली।